Class 10 First Flight का poem पढ़ने जा रहे हैं दोस्त, Fire and Ice. हम लोग का बोर्ड एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, हम लोग सारे बच्चे प्रैक्टिस करने वाले हैं और हम लोग के पास समय भी कम बचा है, तो हम लोग को जितना जल्दी हो सके दोस्त सारे चैप्टर्स का मैक्सिमम रिकैप कर पाएँ, ताकि हम लोगों को अच्छा से अच्छा स्कोर हम लोग खड़ा कर पाएँ दोस्त। ठीक है, अब चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, अपने poem को स्टार्ट करते हैं, Fire and Ice. ये जो poem है दोस्त, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी गई है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक ऐसे पोएट हैं जो नेचर की चीज़ों को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। मतलब इनका आप जितना भी poem पढ़ेंगे क्लास 8 में, क्लास 6 में, क्लास 9 में, ये ज़्यादातर नेचर से संबंधित poem को बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। ये poem भी बहुत लाजवाब है दोस्त। इसका दो तरह से मीनिंग निकल सकता है। एक इसका लिटरल मीनिंग जो शाब्दिक अर्थ होता है, और दूसरा इसका इटर्नल मीनिंग जिस मतलब जिसको हम लोग भावार्थ बोल सकते हैं दोस्त। अगर इन दोनों को जब तक आप नहीं समझेंगे आप अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारे बोर्ड एग्जाम में जो क्वेश्चन आने का जो तरीका आजकल हो रहा है, अभी आप लेटेस्ट देखे होंगे, उसमें poem का 4 लाइन 8 लाइन लिख रहा है और उस पर बेस्ड 5 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहा है कि वो वर्ड का क्या मतलब निकलता है, उसके पोएट कौन है और उसका इस पार्टिकुलर लाइन का क्या अर्थ निकल रहा है। इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। अगर आप एक छोटे-छोटे चीज़ पे ध्यान नहीं देंगे दोस्त, तो हम लोग का स्कोर हाथ से निकल जाएगा। यहाँ पर poem हम लोग शुरू करते हैं Fire and Ice. अब देखिए Fire and Ice का मतलब क्या होता है। हम जानते हैं Fire का मतलब आग होता है, Ice का मतलब बर्फ होता है। सर इसमें कौन बड़ी बड़ी बात है, अब हम लोग पढ़ेंगे और समझ में आएगा। दोनों अर्थ समझेंगे दोस्त, इसका लिटरल मीनिंग भी और इंटरनल मीनिंग भी समझेंगे। Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. अब बोलता है कुछ लोग कहते हैं कि जो पृथ्वी का विनाश जो होगा ये आग से होगा, मतलब पृथ्वी खत्म होगी किससे? आग से। आग कहां से आएगा? सन से। अगर जो सन है, सन इतना ज्यादा गर्म हो जाए कि पृथ्वी का नाश हो जाए। और कुछ लोग कहते हैं कि बर्फ से नाश होगा। क्यों? अचानक से पृथ्वी बहुत ठंडी हो जाएगी और सारा जो पानी है बर्फ बन जाएगा। हम जानते हैं कि 2/3 हिस्सा पानी है, तो हमारी पृथ्वी का नाश हो जाएगा, हम लोग जी नहीं पाएंगे इतने ठंड में। From what I have tasted of desire, मतलब पोएट एक कहना चाहता है जो उनकी इच्छा है। डिजायर मतलब क्या? उनकी इच्छा, मन की जो, अ, किसी चीज को पाने के लिए जो हम लोग इच्छा रखते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं। I hold with those who favour fire, मतलब पोएट बोलते हैं कि हम उनके साथ रहेंगे, मतलब ये उनका समर्थन करेंगे जो लोग बोलते हैं कि पृथ्वी का विनाश आग से होगा।
But if it had be perish twice, अगर ऐसा होता, पेरिश मतलब क्या होता है, खराब होना। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि पेरिसेबल आइटम है, जैसे सब्जियां हमारी पेरिसेबल आइटम है, तो सब्जी क्या होती है, बहुत जल्दी खराब हो जाती है। दो दिन के अंदर में, तीन दिन के अंदर में, चार दिन के अंदर में सब्जियां खराब हो जाती है, जब तक उसको आप प्रिजर्व करके न रखें वो खराब हो जाएंगी, सूख जाएंगी, गल जाएगा, सड़ने लगेगा, कुछ भी हो सकता है, इसलिए उसको पेरिसेबल आइटम बोलते हैं दोस्त। अगर ऐसा होता कि पृथ्वी दो बार विनाश हो पाती, I think I know enough of hate to say that for destruction ice. तो क्या बोलते हैं कि संसार में इतनी नफरत है, इतनी नफरत है कि to say that for destruction ice, ये आइस से भी खराब हो सकता था, उससे भी बेहतर तरीका था। It also great who would suffice, मतलब संसार का जो अर्थ होगा, मतलब वो बर्फ से भी ज्यादा अच्छा हो जाता अगर बर्फ से नुकसान हो जाता तो। मतलब क्या निकल रहा है दोस्त, यहां पर पोएट ये बताना चाहते हैं कि पृथ्वी का विनाश बर्फ से भी हो सकता है, आग से भी हो सकता है। और एक और चीज है नफरत। आप ये देखें, हम लोग सबसे अधिक नुकसान किससे झेलते हैं दोस्त? क्या आग से कि बर्फ से? कि हम लोग आपसी नफरत से नुकसान हो जाता है हमको। आप देखेंगे दो भाइयों की लड़ाई हो जाती है, आपसी नफरत है। आपके पड़ोस में आपसे झगड़ा हो जाता है, नफरत है। देखते हैं कि दो गुटों में लड़ाई हो जाती है, दो दलों में लड़ाई हो जाती है, सिर्फ नफरत है। दो देश आपस में झगड़ा करते हैं, क्यों झगड़ा करते हैं? आप देखिए, कोई भी दो देश लीजिए ना भैया, भारत पाकिस्तान लीजिए, चाइना ले लीजिए, अमेरिका रशिया ले लीजिए, यूक्रेन अभी रशिया का वार चल रहा है वो देख लीजिए, कहीं पर भी आप देखिए दो देश आपस में क्यों झगड़ा कर रहे हैं, आपस में नफरत क्यों फैला रहे हैं? अब देखिए अगर ऐसे ही होता थर्ड वर्ल्ड वार हो जाए तो पूरा समूल पृथ्वी का विनाश हो जाएगा। ऐसे ही ना आग से होगा ना बर्फ से होगा, ये तो आपसी नफरत से हो जाएगा। अब इस नफरत के कारण आप जो कर दें, मतलब ये हो रहा है दोस्त कि पृथ्वी का विनाश पोएट के हिसाब से, पोएट क्या बोलते हैं, आग से भी हो सकता है, पानी से भी हो सकता है, मतलब बर्फ से भी हो सकता है, लेकिन ये नफरत बहुत ही कमाल की चीज है दोस्त, ये किसी को भी पूरा बर्बाद कर सकती है। इसके लिए आपको ये नहीं सोचना है कि आग से होगा कि पानी से, नफरत से भी हो सकती है। और ये सबसे घातक है दोस्त, ये सबसे घातक है नफरत से विनाश होना इस पृथ्वी का, जो सबसे आम बात है। इतनी सारी लड़ाइयां हुई, किस कारण से हुई? सिर्फ नफरत के कारण। या तो हम आपको लूटे या आप हमको लूटे, हम आपका दो बित्ता जमीन लिए, आप हमारा दो बित्ता जमीन लिए, झगड़ा तो है दोस्त। तो पृथ्वी का विनाश इन सब के कारण होता है, हम लोग को यहां पे ध्यान देना है, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या हो सकता था, क्वेश्चंस जो आ सकते थे, प्रोबेबल क्वेश्चंस जो आपको समझ में आना चाहिए था। इसमें, इस पोएम में क्या करेंगे आप, हर वर्ड का वर्ड मीनिंग जानेंगे जो एग्जाम में एंटोनिम्स सिनोनिम्स कह के आ सकता है। जैसे यहाँ पर क्या होगा, डिजायर का मतलब इच्छा हो सकती है, और फेवर मतलब हम जानते हैं किसी को सपोर्ट करना हो सकता है, Fire मतलब आग हो सकता है, पेरिश मतलब चीज़ों को खराब होना, बर्बाद होना हो सकता है, हेट मतलब नफरत हो सकता है, डिस्ट्रक्शन मतलब विनाश हो सकता है, और सफिस मतलब सफिशियंट का शॉर्ट फॉर्म है दोस्त। सफिस मतलब सफिशियंट, जैसे कोई चीज हम लोग बोलते हैं ना it is sufficient for me, मतलब ये मेरे लिए पर्याप्त है। For that purpose this word is used here just to क्या रिदमेटिक वर्ड बनाने के लिए, ठीक है। अब से कुछ क्वेश्चन आंसर हम लोग देख लेते हैं। There are many ideas about how the world will end. हम लोग जान, जैसा कि पोएट बोलना चाहते हैं कि बहुत सारा आइडिया हो सकता है इस, अ, पृथ्वी का विनाश होने के लिए। Do you think the world will end some day? आपको लगता है कि पृथ्वी का एक दिन विनाश होगा? अरे विनाश तो हर चीज का होगा, जो धरती पर आया सबका विनाश होगा, एक ना एक दिन तो होगा, लेकिन होने का तरीका कुछ और हो सकता है, ठीक है। Have you ever thought what would happen if the sun got so hot that it burst? क्या आप इसके बारे में सोच सकते हैं कि अगर पृथ्वी, ए, का विनाश ऐसे हो जाए कि सन अचानक से बहुत ज्यादा गर्म होकर फट जाए और ग्रीव कोल्डर और कोल्डर और क-, बहुत ज्यादा ठंड हो जाए? देखिए इस पो-, इस जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में अधिकांशतः चीजें काल्पनिक है, आप अपनी मन की बातों को लिख सकते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन सेटर है वो आपकी मन की बातों को जानना चाहते हैं कि आप कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं उनकी फीलिंग को। जैसे आपका जो फीलिंग है, आप अपने फीलिंग को कैसे एक्सप्रेस करते हैं, लॉजिकल, लॉजिकल आपको एक्सप्रेस करना है अपने फीलिंग को। सन ब्रस्ट हो नहीं सकता, पृथ्वी ठंड हो नहीं सकती, ठीक है। बर्बाद होने का तरीका बहुत सारा हो सकता है, तो आपको इसको अच्छे से एक्सप्रेस करना है। तो बोलता है the frost, for frost what do fire and ice stand for. मतलब यहां पर कवि के लिए जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब हैं उनके लिए आग और पानी का क्या अर्थ यहां पर निकलता है। आग का मतलब क्या हो सकता है, पानी का अर्थ, बर्फ का अर्थ क्या हो सकता है। Here are some ideas, आप कुछ आपको दिए हुए हैं उसका आपको मतलब बताना है, कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं उसको आपको बताना है कि आग के लिए क्या रिप्रेजेंट हो सकता है और आइस के लिए क्या रिप्रेजेंट हो सकता है। तो आप देखेंगे कि जैसे आग के लिए क्या हो सकता है, नफरत हो सकती है, हर्टेड हो सकता है, कन्फ्लिक्ट मतलब झगड़ा हो सकता है, ग्रीड लालच हो सकता है, अवरिस, फुरी, ये सब चीज़ों का इस्तेमाल हो सकता है। किसी को लालच होगा, किसी को नफरत होगी, झगड़ा होगा, इन सब चीज़ों को हम लोग ले सकते हैं। और आइस के लिए क्या ले सकते हैं, आइस के लिए आप देखेंगे तो लस्ट का यूज हो सकता है, इंटॉलरेंस का हो सकता है, जब किसी चीज को आप बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं तो हो सकता है, कोल्डनेस हो सकता है, ठंडा हो सकता है, इनडिफरेंट मतलब हमको मतलब नहीं है किसी चीज से। इस तरह का आप वर्ड का ध्यान देंगे तो आपको अर्थ समझ में आने लगेगा दोस्त। इस what is the rhyme scheme of the poem, सबसे पहले समझिए राइम स्कीम। हम आपको राइम स्कीम और आ, बहुत सारी चीज़ों को एक अलग क्लास में आपको समझा देंगे, बट यहाँ पर राइम स्कीम का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लीजिए। राइम स्कीम मतलब पोएम किस तरीके से लिखा गया है, लयबद्ध किस तरीके से की गई है। हम लोग जानते हैं कि जब पोएम को लिखा जाता है तो उसका जो अंतिम वाला जो शब्द होता है ना दोस्त, आपस में मिलता जुलता होना चाहिए। इससे क्या होता है ना कि पोएम पढ़ने में अच्छा लगता है। जैसे यहां पर देखिए लास्ट में क्या लिखा हुआ है, some say the world will end in fire. कुछ लास्ट में क्या लिखा हुआ है, fire. Some say in ice. देखिए Fire और आइस दोनों अलग अलग टाइप का है। थर्ड लाइन देखिए, from what I have tasted of desire, fire desire, I hold with those who favour fire. देखिए Fire डिजायर Fire, लास्ट में क्या मिल रहा है, तो इसका मतलब हो गया अगर Fire को हम ए बोलें, आइस को बी बोलें, आर लास्ट वाला आर को ए बोलें, आइस को बी बोलें, तो लास्ट में डिजायर फिर ए आएगा, Fire फिर ए आएगा। अब समझ में आ रहा है? उसी तरह से सेकेंड वाला स्टेंजा में देखिए, but if we had to perish twice, twice ice, ठीक है, I think I know enough of hate. अगर हम देखें यहां पर हेट, ऊपर में आइस फिर हेट, फिर देखिए to say that for destruction ice, फिर आइस का यूज किया गया, और फिर लास्ट में देखिए एंड वुड सफिस, यानी कि इस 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 लास्ट में आ रहा है बीच में ए बी ए ए। अगर आप ऐसा देखेंगे तो ये इसका राइम स्कीम कहलाएगा दोस्त। How does it help in bringing out the contrasting ideas of the poem? इसमें कैसे कॉन्ट्रास्टिंग आइडिया दिखाया गया है, एक को दिखाकर फिर उसके लिए सपोर्टिंग स्टेटमेंट दिया गया है दोस्त। ठीक है, इस तरह से आप इसको एक्सप्लेन करेंगे दोस्त। लगता है कि आपको समझ में आया होगा। अगले वीडियो में हम लोग अगला पोएम देखेंगे दोस्त। मन लगा के पढ़िए, ध्यान से अपने एग्जाम की तैयारी कीजिए दोस्त, हम लोग अच्छा स्कोर करेंगे। Thank you.